साथ्यों मिडिया केवल देश के हालातों का मुक दर्शक भर नहीं होता। मिडिया के आप सभी लोग हालातों को बदलने में देश को दिशा देने में एक एहम रोल निभाते हैं। आज भारत एक ऐसे कालखन में है जब उसकी अगले पचीस वर्सों की यात्रा बहुत एहम है। इन पचीस वर्सों में भारत विक्षित बने इसके लिए पत्र पत्रिकाओं की भुमी का भी उतनी ही बड़ी है। यह मिडिया है जो देश के नागरीकों को जागरुप करता है। कि उनका सामर्थ क्या है। आप भी देख रहे हैं। जिस देश में नागरीकों में अपने सामर्थ को लेकर आत्म विस्वास आ जाता है। वो सभलता की नई उचाई प्राप्त करने लगता है। भारत में भी आज यही हो रहा है। मैं एक छोटा सा उधान देता हूँ आपको। एक समय था है जब कुछ नेता खुले आम कहते थे कि डिजीटल ट्रांजेक्शन भारत के लोगों के बसकी बात नहीं है। यह लोग सोचते थे कि आदुनिक टेक्नलोजी वाली चीजे इस देश में नहीं चल पाएगी। लेकिन भारत की जनता की सुझबुश और उनका सामर्त आज दुनिया देख रही है। आज भारत डिजीटल ट्रांजेक्शन में दुनिया में बड़े-बड़े रेकॉर्ड तोड रहा है। आज भारत के UPI की वज़े से आदुनिक डिजीटल पब्लिक इंफ्रसेक्टर की वज़े से लोगों की इस अफ लिविंग बड़ी हैं। लोगों के लिए एक स्थान से दूसरे स्थान पैसे भेजना आसान हुआ है। आज दुनिया भर में हमारे जो देशवासी रहते हैं खास करके गल्ब के देशों में हैं। वो सबसे ज़्यादा रेमिटन्स भेज रहे हैं। और उनको जो पहले खर्च होता था उस पर से बहुत कम ही आड़ी है। और इसके पीछे एक वेज़े यह दिज्डेटल रिवलुशन भी है। दुनिया के बड़े बड़े देश हमसे टेकनोलोजी और हमारे इंप्लिमेंटेशन मोडेल को जानना समझने का प्रयास कर रहे हैं। यह इतनी बड़ी सभलता सिर्फ सरकार की हैं ऐसा नहीं है। इस सभलता में आप सभी मेडिया के लोगों की भी सभवागिता है। और इसलिए ही आप सब बढ़ाई के भी पात्रा है।